एक्टी वन नमबर कोस्टन जी एस प्रैक्टिसेट वन से और आप देखोगे यहां कोस्टन है ब्रिटिस करोर पती डेविड बारकले का 86 वर्ष की आयू में निधन हो गया वे किस मीडिया गुरूप के सह मालिक थे ठीक है तो आप देखोगे देली टेली ग्राफ के थे देल तो डेविड बोले तो डेली टेली ग्राफ आशिया देखे डेली बारकले 86 वर्ष की आयू में निधन हो गया किस मुडिया गुरूप के मालिक थे तो डेविड बोले तो डे डेविड डे डेली डेली टेली ग्राफ के थे तो ऐसे ही जैसे बहतार वैसे आप यादक्त ठीक है फैड्रिक बारकले के साथ होटल वो सिपिंग की कारोबारों में भी सामिल थे ठीक है तो डेविड बारकले और फैड्रिक बारकले यह दोनों जुरुआ भाई आप देखोगों देखने को मिलते हैं नेक्स्ट है आई सिसी द्वारा किसी दसक्का सरस्रिष्ट प्रूस वंडे प्रूस वंडे ठीक है प्रूस वंडे किर्केटर चुना गया है तो किसी चुना गया है विराट कोहली को आई सिसी द्वारा किसे दसक्का सरस्रिष्ट प्रूस वंडे किर्केट चुना गया है तो विराट कोहली ठीक है तो आप देखोंगे काईली जेनर है या देखें फिर से समझें फोब्स की 2020 की सो सबसे ज्यादा कमाई करने वाले हस्तियों में इनका नाम काईली जेनर का नाम देखने को मिल रहा है ठीक है जो कि आप देखोंगे पांसो नब्बे मिलियन डॉलर आयके सार्थ ये सिर्ष पर है किस देश की सेना ने सवदेशी रूप से विक्सित गाइडेड मल्टी लॉंच रॉकेट सिस्टम फता वन का सफल उरान प्रिक्षन पूरा किया है ठीक है तो पकिस्तान तब पॉफ बोलके या तक लेजिए पॉफ बोलके फता वन का सफल उरान प्रिक्षन पूरा किस ने किया तब या तक है कि कहा जारा कि जनवरी दो हजार इकिस को ठेक है पाकिस्तान की सेना ने सवदेशी रूप से विक्सित गाइडेड मल्टी लॉंच रॉकेट सिस्टम फता वन का सफल प्रिक्षन किया यह 140 किलो मीटर की दूरी मार करने में सक्षम है अमेरिकी चुनाव 2020 में राष्टपती तथा उपराष्टपती पदर पर निर्वाचित जो बाइडेन तथा कमला है रिस या देखे राष्टपती 2020 में जो अमरीकी चुनाव हुआ 2020 में जो अमरीकी चुनाव हुआ ठीक है उसमें राष्टपती की रूप में बाइडिन थे पुरा नाम ही इनका जो बाइडिन और उपराष्टपती कमला है रिस यह किस पार्टी के उमिद्वार थे अंसर देजे तो यह किस पार्टी से हैं तो डेमोक्रेटिक पार्टी से यह दखे 2020 में अमरीकी चुनाव में जो राष्टपती उपराष्पती चुने गए तो राष्टपती जो बाइडिन और उपराष्पती कमला है रिस निन में से कौन सा मानो अधिकार भारती समिधान के अंतरगत मौलिक अधिकार भी है तो सिच्छा का अधिकार सिच्छा का अधिकार के अगर बात करें हूं तो भारती संसत द्वारा 66 संसोधन की द्वारा अनुछेद बोले तो आर्टिकल 21 में संसोधन करके 21 ए जो रा गया जिसके तर भारत के परते 6 से 14 साल के बच्चे को मुफ्त और अनिवार सिच्छा दी जाएंगे सभी सरकारी विद्यालों अनिजी सिच्छा संस्थान अपने हां कुल सीटों का याद के सरकारी स्कूलों में तो फुली फिरी दे जाएंगे लेकिन अगर कोई निजी संस्था है तो उसमें आप देखोगे 25 परसेंट निर्धन बच्चों को मुफ्त सिच्छा परदान करेंगे और राष्टे प्राव्रेक सिच्छायू इसके लिए नियामक संस्था होंगी तो सुचे इसमें कितने सारे कोश्चन आपको देखने को मिले एक से कितने सारे कि मानो अधिकार भारते समिधान के अंतरगत मौलिक दिकार कोन तो सिच्छा तो सिच्छा का दिकार छासर सवस्थन 21 में सवस्थन करके किस यह बनाए गया इसमें कहा रिया चैसे चौफ साले तक के बज़ों को दिसुर्ट सिच्छा ठीक है जी मैंस सहुतराश्ट मानो दिकार परिश्त यू एन एज आर सी कि अस्थापना और आपको याद हो जाने चाहिए तो आप देखोगे जेनेवा तो यहाँ पर याँ दखेंगे मानव का अधिकार ना किसका मानव दिकार तो जेनवा जेनी लोग का मानव का अधिकार पर फोकस करेंगे जानेवा तो लोका मैंनेकर पर याँ बिटा के सणक्षन धेतों चिननित होटस पौर्ट में से भारत के कितने छेतरों का चैन किया गया है तो दो यादकों का होटर स्पोर्स में बाहर के कितने छेत्रों का चैन किया गया है तो दो जलवाई परवर्थन परियावरन वनेन के समस्याओं के रोप्थाम के लिए क्या परियास किये गए हैं तो ग्रीन इंडिया मिशन की अस्थापना की गई ग्रीन इंडिया मिशन की अस्थापना की गई तो घ्रीन इंडिया मिशन की अस्थापना की गई के सरवादिक नगरी कि तो महादीप कोन है एक यादखोगे फोकस कीजिए तो अस्टेलिया याद है कि सबसे नगरिकित महादीप अस्टेलिया सबसे छोटा महादीप कौन अस्टेलिया दक्षिन गुलार्द में कौन है अस्टेलिया चेक है इस महादीप में 22 देश है याद दखोगे 22 देश है चेक है कितने देश है तो आप देखोगे यहां के मुल्य वासे को निवासियों को एबो जिरिंस कहते हैं तो याद रखे एबो जिरिंस कहते हैं ठीक है नेक्स्ट